बाबा बंगाली, गुफा की दर्वाजा खोलो हाली हाली क्या हुआ छबीला, क्यों मुझे नींद से जगाया बाबा बंगाली, ये देखिये, समुंदर की राज कुमारी मरीना घायल हो गई है इन्हें इलाज की बहुत जरूरत है समुंदर की राज कुमारी मरीना मुझे इस हालत में मिलेंगी, कभी सोचा नहीं था आखिर इनके साथ क्या हुआ मैं बताता हूँ जल्दी इन्हें रखो यहाँ अरे ए छबीला, तो निकी हुआ आवा हो बोलो का लगता है तुम्हें, यह बाबा बंगाली बचा लेगा जल्परी को तुम्हें सक है सक है तभी तो पूछ रहा हूँ सुना है जो भी बाबा बंगाली पे सक करता है, उसे बावासीर हो जाता है मैं तो किसी पे सक करता ही नहीं हूँ, मैं तो मजाग कर रहा था पानी के अंदर आग जला दिया, ऐसा कैसे हो सकता है तु कह के तो देख, तेरे अंदर भी आग लगा दूँगा अपना साला हुआ मुह बंद रख भुरा बाबा बंगाली, और कितना समय लगेगा इन्हें ठीक होने में हलवा है, ती गप से खा गया मंत्र को काम करने में समय लगता है बड़ा ही बत्तमीज बाबा है, तेरा खुन कब खौलेगा रे सरदार खुन तो बहुत खौल रहा है, लेकिन हम इसके इलाके में है इसलिए कुछ कर नहीं पा रहा सरदार वो देखो जलपरी होस में आ रही है छबीना तुम यहाँ वो सार्क किधर है और मैं यहाँ कैसे आई आपको आराम की जरूलत है राजकुमारी मरीना आपको सार्क ने घायल कर दिया था और आपको इन लोगों ने लेकर आया मेरे पास अबे बूर बको जल्दी से अपना सर जुकाओ नहीं तो तुम सब भूखे मगर मच्छों के सामने परोस दिये जाओगे नहीं किसी को भी जरूरत नहीं है सर जुकाने की बाबा बंगाली आप भी खड़े हो जाए तुम लोगों ने मेरी जान बचाई इसके लिए तुमहरा बहुत बहुत शूकरिया अब तुम लोग जाओ हम सब सोने की दुसरी चाभी की तलास में निकले हैं उसे लिए बगएर हम नहीं जाएंगे क्या कहा सोने की दुसरी चाभी अगर जिंदा रहना चाहते हो तो भूल जाओ उसे ऐसे कैसे भूल जाएं, हम नहीं भूलेंगे, वो दूसरी चाभी लेकर ही जाएंगे ये क्या था सरदार, ऐसा लगा कि समुंद्र में भुकम पाया कोई भी अपनी जगह से हिलना मत, अगर जड़ा भी हिले, तो मारे जाओगे अब कौन सी नई आफ़त आ गई दूसरी बार भुकम, ये कोई भुकम नहीं था, ये पिराना है पिराना? हाँ, पिराना जुन्डों में सिकार करती है जब वो आती है, तो ऐसे ही समुंद्र में उथल पुथल होने लगती है सरदार, ये पिराना क्या होती है? पिराना मेरी मौसी का लड़का है क्या? जब वो तुम्हारी चमरी को नोचेंगी, तो तुम्हें पता छल जाएगा कि पीराना क्या होती है。 पीराना जादा हलचल की तरफ आकर्चित होती हैं, तो अच्छा यही होगा, जब वो हमारी तरफ आएं, तो कोई भी हलचल मत करना, नहीं तो हम में से कोई नहीं बचेगा पिराना आ गई है राजकुमारी मरीना ये तो काफी बड़ी तदाद में हैं लेकिन राजकुमारी मरीना पिराना तो मीठे पानी में रहती है तो इस समुंद्र के खारे पानी में कैसे इन पिर्याना के बारे में हम भी ज्यादा कुछ नहीं जानते लेकिन इतना जरूर पता है जहां ये जाती है अपने पीछे बरबादी छोड़ती जाती है क्यूं बड़ी बड़ी फेक रहे हो ये तो केवल मचलिया है भला इनसे क्या डरना हिलना बंद करो अगर जिन्दा रहना चाहते हो तो क्यूं बखवास कर रहा है बे चुप इन जैसी मचलियों को तो मैं आते में लपेट कर खाता हूँ क्यूं बे तेरा ही नाम पिराना है क्यूं बे कभी बरस नहीं करती क्या अरे तादा तुम्हारा एक आदमी गया मुझे पता चल गया कि पिराना क्या होती है अबे गधे क्या जरूरत थी साप के बिल में हाट डालने की यहाँ साप का बिल भी है चुप गधा वो पिराना है छोटी लेकिन घाव बड़ी करती है रे दादा हिलना मत कोई नहीं तो मारे जाओगे मरना है क्या सर्दार मुझे भागने का मन कर रहा है तो भाग जल्दी राजकुमारी मरीना अब इन सब का बचना बहुत मुश्किल है इन्होंने मुझे बचाया है तो हमें भी इनकी मदद करनी चाहिए और जोड लगाओ और ताकत लगाओ जल्दी से हटाओ इन्हें सर्दार बचाओ सब एक साथ रहो पीराना ने तो हमें चारों तरफ से घेर लिया है तुम्हारा सिकार मैं हूँ वो नहीं जल्दी दरवाजे को बंद कर दो राजकुमारी मरीना आपने हमें बचा लिया ये तो हमारा फर्ज था क्या आप हमें दूसरी चाभी का रास्ता बता सकती है राजकुमारी मरीना उसके लिए महारानी सुंद्री ने हमें यहां भेजा है क्या महारानी सुंद्री ने तुम्हें भेजा है हाँ महारानी सुंद्री ने ही हमें भेजा है मैं तो रास्ता बता दूंगी लेकिन लेकिन क्या राजकुमारी मरीना उस दूसरी चाबी को तुम्हें खुद लाना होगा जो बिल्कुल आसान नहीं होगा क्योंकि उसकी हिफाज़त एक बड़ा दानो करता है